जय माता दी मित्रों, आपका मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने चैनल meri pyari kalka maa में। मित्रों, आज का जो हमारा विषय है वो ये है कि आप स्वयं अपने घर में एक छोटा सा hawan कैसे कर सकते हैं जिससे कि आपके घर का वातावरण शुद्ध हो और आपके मंत्र भी शक्तिशाली हों। देखिए मित्रों, आप घर पर एक छोटा सा hawan कर सकते हैं जो आपके मंत्रों को शुद्ध करता है, आपके घर को शुद्ध करता है, आपकी कुंडलिनी को शुद्ध करता है और आपके घर के ओरा को भी शुद्ध करता है। सब चक्र साफ हो जाते हैं। देखिए, बाहरी शुद्धता के लिए सब नहाते हैं और अन्य कार्यों के द्वारा अपने आप को शुद्ध और साफ करते हैं, लेकिन आपकी आंतरिक शुद्धता के लिए hawan, मंत्र जाप, ये सब एक खास महत्व रखते हैं जो आपकी आंतरिक शुद्धता का कार्य करता है। और hawan के द्वारा नकारात्मकता को भी दूर किया जा सकता है। और जो नित्य मंत्र जाप करते हैं उनके लिए तो ये hawan काफ़ी महत्वपूर्ण है, उन्हें hawan ज़रूर ही करना चाहिए। अब मित्रों, hawan के बारे में बात कर लेते हैं कि हमें करना कैसे है। तो सबसे पहले आपको एक उपला लेना है। उपला आपको कहीं भी उपलब्ध हो सकता है, ये आपको मार्केट से भी मिल सकता है, आप ऑनलाइन भी इसको मंगा सकते हैं। तो उपले को आपको लेना है, आपको गैस पर उसको जलाना है। तब तक जलाना है जब तक वो लाल ना हो जाए, मतलब उसमें धुआं नहीं होना चाहिए। उसके बाद आपको उसे किसी प्लेट में रखना है जो आपकी पूजा की प्लेट हो। रखने के बाद उसमें घी डाला जाता है, कुछ घी की आहुति आपको उसमें देनी होती है। फिर एक चम्मच में आपको कपूर लेना है, कपूर को आपको जला लेना है। जलाने के बाद आपको उस उपले पर उसको रख देना है। उसके बाद वहाँ पर अग्नि प्रकट होगी और उसके बाद आपको क्या करना है, 108 आहुतियाँ आपको देनी है। जिस मंत्र का आप जाप करते हो उस मंत्र को बोलते हुए, और यदि अन्य कोई आप मंत्र लेना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हो। तो आपको हफ्ते में इसको एक बार करना चाहिए, आपको महीने में दो बार करना चाहिए। तो ये एक आवश्यक कार्य है। और मित्रों, आप सामग्री को स्वयं भी तैयार कर सकते हैं। उसमें आपको क्या करना होगा, उसमें आपको जौ, चावल, काले तिल, कपूर, लौंग, घी, चीनी, जायफल। यदि आपने एक कटोरी काले तिल लिए हैं तो उसका आधा आपको जौ लेना होगा और जौ का आधा चावल लेना होगा, और जितना चावल आपने लिया है उतनी ही चीनी आपको लेनी है। उसके बाद कपूर, लौंग और जायफल को मोटा-मोटा पीसना है। इन सब चीज़ों को आपको मिला देना है और घी इनमें डालना है। शुद्ध देसी घी इन सब में आपको मिलाना है और ये हवन आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। यदि आप इस हवन को करते हो तो इसके आपको बहुत से फ़ायदे मिलेंगे। आपके मंत्रों की शक्ति बढ़ेगी, आपका ऑरा स्ट्रोंग होगा और आपको बहुत ही अच्छा फील होगा। बाद में आप मीठे का भोग अवश्य डालें, ये ना भूलें। जब आपके 108 मंत्र पूरा हो जाएगा तो आपको मीठा भोग भी अर्पण करना होगा अग्नि में। और सबसे पहले आपको एक बात याद रखनी है कि गौरी और गणेश जी के नाम से आप आहुतियाँ देना ना भूलें। दो पतासे और दो लौंग और दो इलायची हवन के पास रखें। कुछ मंत्र ऐसे होते हैं जिनके लिए हवन काफ़ी ज़रूरी होता है, जैसे माँ काली के मंत्रों को हवन बहुत ही ज़रूरी माना जाता है। गायत्री मंत्र का हवन काफ़ी अच्छा माना गया है घर के लिए, जो घर की सुख शांति और आपकी puja pathh को स्ट्रोंग बनाता है, आपके मंत्रों को स्ट्रोंग बनाता है। तो मित्रों, इस प्रकार आप ये छोटा सा हवन कर सकते हैं और आप अपने घर को, अपने मंत्रों को शुद्ध कर सकते हैं। और मंत्र देखिए स्वयं में ही शक्तिशाली हैं, लेकिन हवन भी एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। तो मित्रों, आपको ये जानकारी कैसी लगी? आशा करती हूँ आपको अच्छी ही लगी होगी। अब मिलती हूँ आपसे एक नई जानकारी के साथ अपनी अगली वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मिलती हूँ एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय माता दी, हर हर महादेव।